नवस्कार बच्छो, तो जैसा की हम लोगों ने लास्ट क्लास में, लास्ट क्लास में सेट्स के कुछ नई-नए कोशन्स हम लोगों ने किये थे, ठीक है, जिसमें हम लोगों ने वर्ड प्रॉब्लम्स सॉल्व करना सुरू की थी, तो बच्छो आज मैं आपको तीन सेट वाल ठीक है सिर्फ तीन सेट वाले जो कोश्टिंस हैं आज मैं वो करवाऊंगा आपको ठीक है चलिए ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं एंस्याइटी 11 देखे बच्छो तो हम लोग बच्छो कोशन नमबर 13 कर चुके 13 और 14 मैं आपको करने के लिए था 15 और 16 आज मैं कराऊंगा तो देखे जरा कोशन नमबर 15 है क्या 16 है क्या तो बच्छो कोशन नमबर 15 है In a survey of 60 people, it was found that 25 people read newspaper H, 26 read newspaper T, 26 read newspaper I, 9 read both H and I, 11 read both H and T, 8 read both T and I, 3 read all three newspaper. Find out the, पहला question, the number of people who read at least one of the newspaper, और second, the number of people who read exactly one newspaper, simple, बहुत ही simple, question, ठीक है, इसके extra question बच्छो मैं आपको next class से कराऊंगा, ठीक है, अभी मैं इसके एक class और लोंगा, tension मतलो, ठीक है, और उस class में मैं आपको कई सारे word problems करवाऊंगा, ठीक है, चलिए, देखेंगे जिरा, हाँ जी, सबसे पहले, सर्वे में कितने लोग हैं, 60, चलो गए, सबसे पहले, question number कुन सा, यह, miscellaneous का, 15 तहीं है, miscellaneous का, the number of, क्या है, भई, people, in a survey, in a survey, सर्वे में कितने लोग हैं, 60 लोग हैं, ठीक है, the number of people who reads, who reads, H, news, paper, तो बच्चे, कितने लोग हैं ऐसे, 25 लोग हैं, जो H, newspaper पड़ते हैं, the number of people who reads, कौन सा, newspaper, T, newspaper, कितने लोग हैं, 26, the number of people who reads, I, newspaper, कितने बने हैं, 26, अच्छा, अब कह रहा है, the number of people who reads, both, हाँ भई, बोथ, कौन-कौन से, बोथ, कौन-कौन से, बच्चो, H and I, H and I, newspaper, H and I, newspaper, तो कितने लोग हैं, 9 लोग हैं, ठीक है, उसके बाद कह रहा है, H and T, the number of people who read, both, H and T, newspaper, कितने लोग हैं, 11 लोग हैं, अगला कह रहा है, the number of people who reads, both, T and I, कितने हैं, T and I, तो बच्चो, T and I, newspaper, पढ़ने वाले, 8 लोग हैं, और अगला है, the number of people who reads, all three newspaper, all, three, newspaper, तो कितने लोग हैं, 3, कितने लोग हैं, 3, तो पहला कोशन आपसे पूचा है, पहला कोशन पूचा है, the number of people, the number of people who read, who read, at least, at least, one of the newspaper, one of the newspaper, और बच्चो, साइद मैंने आपसे एक बात करी थी, क्या, साइद मैंने आपसे एक बात करी थी, क्या करी थी बात बच्चो, कि जब भी at least word लग जाए at least word लग जाए तो वहाँ पे हमें union निकालना होता है क्या निकालना होता है? union और बच्चों, तीन वाले का formula side में पहले लिखवा चुका हूँ कि single single को add करो, double वाले को minus करो अब both का मतलब होता है intersection ये बात हम पिछले दो किलासों से कर रहे हैं ठीक है? ठीक है? चलिए, put करेंगे h 25, 26, 26, ये 9, 11, 3 और भाई कितना हो जाएगा? प्लस का sorry, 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 ये 8 होगा ठीक है? चलिए, solve करें 26, 26, 26 अब कोगे 25 है ये बाई मेरा तरीका add करने है, 26, 26, 26 तो कितना हो जाएगे? 75 और 277 और 3 प्लस का 80 minus वाले, 11, 9 और 20, 28 minus करेंगे 52 तो बच्चो, 52 बंदे ऐसे हैं 52 लोग ऐसे हैं, people ऐसे हैं, जो कौन है भाई? who reads at least one of the newspaper जो कम से कम एक newspaper जरूर पढ़ रहे हैं, ऐसे कौन से लोग हैं? 52 लोग हैं तो जल्दी से बच्चो इसको नोट कर लो जल्दी से नोट कर लो दो मिनट का टाइम दे रहा हूँ, जल्दी से नोट कर लो ठीक है? अब इसे मिटाता हूँ यह आपने नोट कर लिए हो गए यह वाला? ठीक है? अब देखना अब क्या कह रहा है वही? अब second question देखेंगे अब second question देखेंगे अब second question में कह रहा है आप से, second part में कह रहा है आप से the number of people, the number of people people who read exactly, exactly one newspaper exactly one newspaper, कम से कम एक newspaper पढ़ रहे हैं तो बच्चों अब exactly one में और at least one में क्या फरक है? at least one, at least one का मतलब एक भी पढ़ सकता और एक से ज़ादा भी मतलब तीन newspaper है ना? तो at least one का मतलब यह है कि एक तो पढ़ी सकता है दो भी पढ़ सकता, तीन भी पढ़ सकता है लेकिन exactly one newspaper का मतलभ का है? सिर्फ एक newspaper पढ़ सकता है कोई सब्सक्राइब पढ़ ले एक ही पढ़ेगा या तो H या तो T या तो I ठीक तो इसको मैं when diagram से समझाऊँगा इस वाले question को हाँ भई यह H newspaper यह T newspaper यह I newspaper H, T और यह I हाँ भई देखो एक बात बताओ इस पूरे में कौन आ रहा है H, इस पूरे में कौन आ रहा है T, इस पूरे में कौन आ रहा है I, ठीक है चलो मान गया लेकिन बच्चो इस पूरे में कौन आ रहा है H और T इस पूरे में कौन आ रहा है T और I इस पूरे में कौन आ रहा है H और I ठीक है H और I यहां तक clear अच्छा यह B इच वाले में कौन आ रहा है तीनों आ रहे हैं ठीक है तीनों आ रहे हैं कौन H B, T B, I B लेकिन अगर बच्छो मैं इस वाले हिस्से की बात करूं ध्यान से देखना हूँ अगर मैं सिर्फ इस वाले हिस्से की बात करूं अगर मैं सिर्फ इस वाले हिस्से की बात करूं तो इसमें कौन आ रहा है इसमें आप देख रहे होगे इसमें आपको सिर्फ H दिखाई दे रहा होगा क्यों? क्योंकि इसमें और किसी की involvement नहीं है ठीक है अगर मैं इस वाले की बात करूँ अगर मैं इस वाले की बात करूँ इस वाले की तो क्या इसमें किसी और की involvement दिखाई दे रही है नहीं इसमें सिर्फ अकेला मालिक कौन है T मालिक है कौन मालिक है T अच्छा, इस वाले में आपको किसकी involvement दिखाई दे रही है इसके अंदर, किसी की भी नहीं दिखाई दे रही है इसमें कौन मालिक है, अकेला, I मालिक है ऐसा ही है न, ठीक है तो हमें तो भाई, exactly one चाहिए न, exactly one मतलब ये वाला हिस्सा चाहिए, ये वाला हिस्सा चाहिए, और ये वाला हिस्सा exactly one मतलब क्या, ये जो red वाला है, इसमें सिर्फ बंदे h ही पढ़ रहे होंगे h के अलावा कुछ नहीं, ये जो नीले वाला है, इसमें t के अलावा कुछ नहीं पढ़ेंगे यह जो काले वाला है, इसमें I के अलावा कुछ नहीं पढ़ेंगे, तो इसका मतलब क्या हुआ, फालतू की चीज़े हमारे पास क्या है, फालतू की चीज़े हमारे पास यह पूरा हिस्सा है यह वाला, HT, TI और HI, यह हमारे पास फालतू का हिस्सा है, तो ठीक है भई, फालतू हो चाहे मार्क ना हो ये पूरा हिस्सा कौन है ये पूरा हिस्सा है बच्चो ह यूनियन टी यूनियन आई सही बात है ये पूरा हिस्सा यही है अच्छा अब इस पूरे हिस्से में से मुझे ये चाहिए ये चाहिए ये चाहिए यह बीच वाला नहीं चाहिए तो भई पहले इस हिस्से को हटाओ पहले इस हिस्से को हटाओ तो यह हिस्सा क्या है? H intersection T फिर इस हिस्से को हटाओ कौन है यह हिस्सा? T intersection I फिर इस हिस्से को हटाओ कौन है यह हिस्सा? H intersection I लेकिन बच्चो इन सारे चीजों में आपने एक बात देखी होगी क्या बात देखी, देखो, ध्यान से देखना मेरे हाथ को एक बार, दो बार, तीन बार ये बीच वाला हिस्स आपको कितनी बार कटता हो दिखाई देगिया ये बीच वाला हिस्सा बच्च आपको तीन बार कटता हो दिखाई दे गिया जबकि मुझे काटना कितनी बार था? एक बार मुझे कटता हो कितनी बार दिखाई दिया? तीन बार जबकि काटना कितनी बार था? एक बार तो कितनी बार फालतु काटा, दो बार फालतु काटा, तो जितनी बार फालतु काटा है, उतनी ही बार add कर दो, दो बार फालतु काटा था, तो दो बार add कर दिया, बस बात खतम, आगे answer, इसकी value कितनी थी, 52, इसकी value कितनी है, 11, इसकी value कितनी है, 8, इसकी value कितनी है, 9, प्लस 2 इसकी वेल्लू कितनी है? multiply में 3 तो 52 माइनस ये कितना हो गया? 28 प्लस 6 52 और 6 58 माइनस 28 कट क्या गया? 30 तो 30 बंदे ऐसे हैं 30 बंदे ऐसे हैं 30 लोग ऐसे हैं जो exactly one news paper पढ़ते हैं जो सिर्फ और सिर्फ एक ही news paper पढ़ते हैं क्या मेरे किसी भी बच्चे को इस question में doubt है? किसी बच्चे को इस question में कोई doubt नहीं चल्दी से note करो एक minute का time है फिर इसके बाद इसका second part यानि जो इसका अगला question 16 वो कराता हूँ मैं फिर इसके बाद एक बहुत अगला question वो भी कराना मुझे ठीक है? चलिए उमीद करता हूँ अदार लिया होगा अपने ठीक है? अगला question देखते है ठीक है? अब देखिए अब देखिए 16th question करा इना survey इना शर्वे इट वाज़ फांड था 21 पीपल लाइक product A 26 लाइक product B and 29 लाइक product C if 14 पीपल लाइक product A and B 12 पीपल लाइक product C and A 14 पीपल लाइक product B and C 8 लाइक अब अल थी प्रोड़क्स find how many like product C only अरे बहुत ही असान question है ठीक हैं तो देखो सबसे पहले बात सर्वे हुआ कितने लोग हैं हमें नहीं पता चलो हमें सीधा मतलब इससे हाँ बैस सिक्स्टीन्थ कोश्चन मिस्लीनियस का क्या लिखना है कि नंबर ओफ पर्संद्र को लाइक कि प्रोड़क्ट ए प्रोड़क्ट ए तो प्रोड़क्ट ए कितने लोग पसंद कर रहे हैं बच्चो 21 लोग नंबर ओफ पर्संद्र हूँ लाइक प्रोड़क्ट बी कितने लोग 26 लोग नंबर ओफ पर्संद्र हूँ लाइक प्रोड़क्ट सी तो कितने लोग 29 लोग ठीक है भई If 14 people like product Number of person who like product A and B हाँ जी A and P ठीक है यह लिखेंगे both A and B Both A and B तो कितने लोग है 14 Number of person who like product both हाँ बही क्या है C and A C and A कितने लोग है 12 और Number of person who like both B and C तो B and C कितने है 14 ठीक है और कह रहा है Number of person who like product all three All three तो कितने है 8 तो कितने है 8 तो किया कह रहा है तो कह रहा है हमें बताना है Number of person Who like Who like Product Only C Only C ठीक है बही C के सिवा और कोई चीज पसंद ना हो ठीक है जी कोई बात नहीं अभी कर देते हैं Wend Diagram बनेगा एक मेंट में सोल होएगा A B C A B C हाँ जी अब जल्दी से बता दो मरगो Sorry हाँ जल्दी से बता दो हमें क्या करना है Only C तो मैंने आपको बता रखा है ना जब भी किसी के आगे Only लग जाए तो सिर्फ उसी के साथ काम करेंगा और किसी से हमें कोई लेना देना नहीं है तो Only C का मतलब क्या हुआ कि हमें काम सिर्फ इतने हिस्से में करना है ठीक है तो चलिए बई यहाँ पर लिख देते हैं Only C का मतलब Only C तो अब क्या होगा सिर्फ माइनस होगा इसमें से क्या क्या माइनस होगा देखो एक तो माइनस होगा B और C B और C कर दिया जी माइनस B इंटरसेक्षन सी A को और माइनस होगा कौन? C और A C और A तो यह C और A माइनस कर दो लेकिन एक समस्या हो गई क्या? कि जब मैंने B और C को माइनस किया और जब मैंने C और A को माइनस किया तो ये बीच वाला हिस्सा दो बार माइनस हो गया ये बीच वाला हिस्सा कितनी बार माइनस हो गया दो बार जबकि करना कितनी बार था एक बार तो कितना एक्स्ट्रा माइनस हो गया एक बार एक्स्ट्रा माइनस हो गया तो उस एक बार को एड करतेंगे हो गया question C कितना है C कितना है 29 B intersection C 14 C intersection A 12 29 और 8 कितना होता है 37 14 ये 26 answer 11 तो 11 परसन ऐसे हैं जो only C पसंद कर रहे हैं और only C का मतलब होता है कि C में और कोई include ना हो सिर्फ ये वाला हिस्सा समझ मही बात तो इस तरीके से बच्चों अगर only B और only A आप लोग मुझे लिकाल के दिखाएंगे क्या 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 निकाल के दिखाएंगे only A only B at least one of the product ये मुझे आप लोग निकाल के दिखाऊगे या एक और add करो इसके अंदर exactly one product like like at least one और like exactly one product ये question मुझे आप लोग next class में इसी question के ये पार्ट करके दिखाऊगे only A only B like at least one of the product like exactly one product तो ये चार question मैं आपको घर से करने के लिए दे रहा हूँ इसके तुरंत बाद एक question और करा रहा हूँ ठीक है फिर इसके बाद एक class और ली जाएगी आपकी ठीक है जिसमें ML भी कराऊँगा हो सकता दो class भी ले लो कोई बड़ी बात नहीं है ठीक है तो लेकिन आज एक question और कराऊँगा जो की बहुत important है ठीक है तो जल्दी से इसको note कीजिए वई फिर मैं आपको ML अगरवाल से कुछ important question करवाँगा कम से कम 4 से 5 जो कि कई बार exam में repeat हुए है ठीक है तो चलिए बच्चो आज मैं एक आखरी question ले रहूँ ऐसा आज मुझे थोड़ी छोटी class बनानी पड़ रही है reason क्योंकि बच्चो first year वाले बच्चो का exam है assignment submission है तो उसके लिए मुझे थोड़ी लंबी वीडियो बनानी है तो बच्चो आज के लिए sorry थोड़ी से छोटी वीडियो बन रही है ठीक है लेकिन next class में मैं आपको proper तरीके से तोड़ा extra time देके ये खतम करा दूँगा chapter ठीक है वैसा देखो मेरे को आज इतना topic कराना था मैंने cover कर दिया लेकिन मैं सोच रहता कि और भी topic cover करता आज लेकिन sorry मुझे आज कुछ काम भी है यानि first year वाला इस वज़े से मुझे जाना पड़ेगा लेकिन ये question करा के जाएंगे example number 34 बहुत ज़्यादा important और exam oriented कई बार exam में आया हुआ है question देखो क्या है पहले ध्यान से सुनना a college awarded 38 medal in football football में 38 medal देता है 15 basketball में और 20 cricket में medal दिया जाता है total जो है 58 लोगों को medal दिया गया जिसमें से only three medal sorry only three men got medal in all three sports मतलब तीनों sports में सिर्फ तीन लोगों ने ही medal जीता मतलब cricket में भी basketball में फुटबोल में सिर्फ तीन ही ऐसे लोग थे जिन्होंने तीनों games में medal जीता तो कह रहा how many medals in exactly two of the three sportsmen बच्चों एक बार ध्यान से सुनना अब तक मैंने exactly one वाला कराया था लेकिन क्या मैंने आपको exactly two वाला question अभी तक कराया नहीं कराया तो वही question है अब यह वही question है exactly two वाला तो कैसे करेंगे ध्यान से देखिए चलिए पहले लिखते हैं कि करके इसके जो भी है, ठीक है? नंबर ओफ मैडल्स in football, तो football में कितने medals है अच्छो? Number of medals awarded, ठीक है जो? यह न आ, awarded in football, हाँ जी football में कितने medals माटे गए? 38 medal number of medal awarded in basketball तो basketball में कितने medal बाते गए हंजी basketball में 15 15 और number of medal awarded in cricket तो बच्छो cricket में कितने 20 medal बाते गए ठीक है और कह रहा है कि total 58 लोगों को number of medal awarded in in at least in at least one of the three game one of the three three sports awarded in at least one of the three sports हां जी तो कितने 58 कम से कम एक खिल में यह नहीं कितने लोगों को भई 58 लोगों को अवार्ड किया गया अब कह रहा है हाँ बाई in all हाँ बाई number of medals awarded in all three sports all three sports हां भई तो तीनों sports में अवार्ड जो दिया गया वो कितने लोगों को दिया गया तीन लोगों को दिया गया कितने लोगों को दिया गया तीन लोगों को तो कह रहा है बताईए हां जी तो हमें क्या निकालना है now हमें निकालना है number of medals awarded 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 in exactly two sports मतला तीन में से two sports में exactly two sports में कितने लोगों को मिले ठीक है बच्चो डाइग्राम बनाते हैं फिर बत करते हैं ठीक है पहले डाइग्राम बना लेते हैं फुटबॉल बास्केटबॉल क्रिकेट फुटबॉल बास्केटबॉल क्रिकेट ठीक है पहले मैं इसको सभी से लिख लेता हूं हाँ जी नौ एन फुटबॉल यूनियन बास्केटबॉल यूनियन क्रिकेट फुटबॉल बास्केटबॉल क्रिकेट फुटबॉल इंटरसेक्शन बास्केटबॉल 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 इंटरसेक्शन क्रिकेट और क्रिकेट इंटरसेक्शन फुटबॉल प्लस फुटबॉल intersection basketball intersection cricket यही formula बनेगा चलिए यह कितना है 58 football कितना 38 basketball 15 यह 20 यह तो पता ही नहीं है यह भी पता नहीं यह भी पता नहीं और यह कितना है F intersection B intersection C कितना है 3 ठीक है तो यह आगया 58 यह आगया 38 और 20 58 ठीक है 58 प्लस 15 और 3 18 माइनस हां जी तो क्या होगे N F intersection B B intersection C C intersection F ठीक है 58 से 58 कट जाएगा या एक काम करो भाई क्या 58 इदर नहीं दो दोनों को ठाक इदर ले आओ तो यह बन जाएगा 58 माइनस 58 माइनस 18 बराबर माइनस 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 तीनों कामन ले लूँगा तो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा मुझे मैं बच्चो माइनस तीनों का कामन ले लूँगा तो किछ ऐसा दिखाई देगा 58 से 58 कटा माइनस से माइनस कटा तो बचेगा क्या F intersection B B intersection C plus C intersection F किसके बराबर बचेगा 18 के बराबर और यह बन गया आपका equation number first यहां तक कोई problem कोई दिक्कत नहीं चलिए नोट कीजिए यह तक फटाफट फिर इसके आगे बताता हूं कि नोट कीजिए जल्दी से वीडियो पॉस करके नोट कीजिए इसे जल्दी से फिर आगे बताता हूं चलिए उमीद करता हूं आपने नोट कर लिया होगा हंजी इसे यही लिखे रहन दे रहा हूं ठीक है यह सारा मिटा रहा हूं मैं यह सब तो अपने नोट कर लिया होगा अच्छा एक बात और बतारो जैसे मैं यहां पर यह ऐसे अरो बना देता हूं ना नीचे यह आप लोग मत बनाना ठीक है एक्जाम टाइम पर पूरा लिखना है उसको नमबर और परसन जो भी है अब इसको मैं यहां पर लिख दे रहा हूं ठीक है इसको बस मैं अपनी एक बात बताना бچों मुझे यह एफ इंटरसेक्षन भी यही है ना अब देखो अगर आप गौर से देखोगे तो इस वाले हिससे को देखना है इसवाले को इतने हिससे को देखो तो इसमें एफ और बी तो है लेकिन जब यह नीचे वाला हिससा आप देखोगे इसमें एफ B और C तीनों है फुटबॉल भी है, बास्केटबॉल भी है, किरिकेट भी है तो अगर मैं इसको दो पार्ट्स मैं अलग अलग करूँ तो क्या मैं इसे A माल लू और इसे D माल लू कोई फर्क पड़ेगा, नहीं न, क्यों? क्योंकि ये तो तीन अलग हैं, वो दो अलग है इसी तरह B और C को देखा जाए तो इसमें भी दो वाले और तीन वाले अलग अलग है तो इस दो वाले को अगर मैं B माल लू और तीन वाले तो D है इसी तरीके से बच्चो C वाले को और F वाले को देखो बच्चो ये वाला हिस्सा तो दो वाला है लेकिन ये हिस्सा 30 मेला है तो इसको C माल लो और बीच वाला हिस्सा D है है की नहीं तो बच्चो पजप गोर से देखना Let ये तो हमने भईत्चो इस थरी प्रजेंट कर दिया और ये फिगर आपको बनानी है वहां पर और जब आप इस तरीके से इस figure को बना दोगे तो आप क्या देखोगे कि F intersection B जो है F intersection B किस से मिलके बन रहा है A से और D से A से और D से इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि जो A है ना सिर्फ F वाले को और B वाले को represent कर रहा है लेकिन यह जो D है यह F को B को और C को तीनों को represent कर रहा है मेरी बास समझ में आ रही है ठीक है अच्छा अब देखना क्या भाई यह हो गया अब प्लस इसी तरीके से B intersection C B intersection C में B plus D आ जाएगा B plus D आ जाएगा अच्छा और F intersection C में अब का C plus D आ जाएगा बिल्कुल आ जाएगा भाई बराबर 18 लेकिन बच्छों answer में हमें क्या चाहिए exactly two of the three sports मतलब क्या तीन में से कोई दो sports तीन में से कोई दो sports अब देखो A किसको represent कर रहा है F और B को दो sports को B किसको represent कर रहा है B और C को दो sports को और C किसको represent कर रहा है C किसको represent कर रहा है जल्दी बताओ C represent कर रहा है F को और C को ये B को और C को मतलब दो sports को लेकिन D लेकिन D किसको कर रहा है तीनों को और क्या हमें तीनों चाहिए नहीं चाहिए क्योंकि हमें क्या बोला गया है exactly two exactly two of the three sports मतलब क्या तीन में से दो sports वाले चाहिए तो दो sports वाले A, B और C तो हैं हमारे पास लेकिन ये D वाले हमें नहीं चाहिए तो हटाओ ना इसको D वालों को हाँ तो D वाले कितने एक, दो, तीन, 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 डी बराबर 18, अब एक बाद बताओ जल्दी से, ये D अखिरकार है कौन, बीच वाला और बीच वाले की वैलो तुमें कितनी बताई गई है, तीन, कितना बताई गया है, थ्री, हो गया खतम तो A, प्लस B, प्लस C, प्लस 9, बराबर 18, 9 उधर चला जाएगा तो A, प्लस B, प्लस C, तो 9, यानि 9 लोग ऐसे हैं, जो exactly 2 sports, क्या करते हैं, खेलते हैं, या पसंद करते हैं, या जो नहीं है, मैडल लिया, ठीक है, तो हम लिखेंगे, 9, 9 players, 9 players, awarded, awarded, in exactly, exactly, 2 of the 3 sports, 2 of the 3 sports, तो बच्चो, 9 लोग वो हैं, जो तीन में से, exactly, 2 गेमों को क्या करते हैं, मैडल लिया, A कौन है, A है आपका football, basketball, B कौन है, basketball और C कौन है, cricket और football, कौन है, cricket और football, तो इस तरीके के question, बच्चो, बहुत बार आपके सामने आएंगे, और आपको इस तरीके के question, कई बार tackle करने के लिए मिल सकते हैं, तो आपको tackle करते चले जाना है, और बच्चो, कोई भी अब doubt आए, इस परकार के question, आप कहीं से भी try किजिए, कहीं से भी try कीजिए, वैसे मैं ML अगरवाल से करवाओंगा, ठीक है, और अगली class में, मैं ये chapter आपका NCRT से खतम करा दूँगा, लेकिन ML अगरवाल से, मैं उसके next class में, म Friday तक हम लेके चलेंगे इसको, इसके बद हमारा first भी खतम हो जाएगा, third भी खतम हो जाएगा, फिर हम second chapter सुरू करेंगे, ठीक है, तो चलिए, इसे खतम करते हैं, ठीक है, और आज की class यहीं over करते हैं, next class में मिलते हैं, नई class के साथ,